नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली है और देखिएगा आपकी हथेली का जो आकार यहाँ पे दिखाई दे रहा है, अगर हम ध्यान से देखें तो ये पूरी तरह से आयताकार है। एक दार्शनिक हाथ है, एक एनालिटिकल स्वभाव वाला व्यक्तित्व आपका बना हुआ है। दूसरी बात अगर हम इसमें देखते हैं, ऐसा कार्य आपके लिए उन्नति देने वाला रहेगा, प्रगति देने वाला रहेगा, जिसमें मस्तिष्क से या बोलने से ज़्यादा काम चलता हो, जिसमें शारीरिक मेहनत की ज़्यादा ज़रूरत हो, ऐसा कार्य आपके लिए ज़्यादा उन्नति देने वाला नहीं रहेगा। दूसरी बात अगर हम हथेली में देखें तो आपके मणिबंध में दो लकीरें स्पष्ट तरीके से दिखाई दे रही है। इसका मतलब है कि अपनी ही स्वयं की मेहनत और स्वयं के परिश्रम के बदौलत आप जीवन में आने वाले समय में श्रेष्ठ सफलता हासिल करेंगे। हालाँकि जो ये आपका चालीसवें वर्ष तक का समय दिखाई दे रहा है, इसमें थोड़ा संघर्ष भी है और अभी संघर्ष बना हुआ दिखाई दे रहा है और बना रहेगा। लेकिन ठीक इकतालीसवें वर्ष से संघर्ष कम होता हुआ दिखाई दे रहा है। इस संघर्ष के बदौलत आप हर सुख को पाएँगे, हर सुख का भोग भी करेंगे, ये भी स्पष्ट दिख रहा है। अब आपकी हथेली में कुछ विशेष चीजें अगर देखें तो सबसे पहले देखेंगे ये रिंग फिंगर है और रिंग फिंगर के नीचे का भाग जो ये सूर्य का पर्वत है, इसमें एक शानदार लकीर दिखाई दे रही है। इतनी बड़ी लकीर का होना अपने आप में एक बेहतरीन अवस्था को बताती है, लेकिन इस लकीर के सारे महत्व को खत्म कर लिया है इसमें आने वाली इस लकीर ने। इस लकीर के आने के कारण ये स्पष्ट बता रहा है कि आप अपने जीवन काल में लगातार उलझे हुए हैं। सम्मान आता है लेकिन परेशानी और बदनामी भी साथ-साथ आ जाती है। ऐसा लग रहा है मानो आपकी परेशानियाँ जैसे खत्म ही नहीं हो रही है, आपका तनाव जैसे खत्म ही नहीं हो रहा है, आप परेशानियों से जैसे मुक्ति नहीं ले पा रहे हैं। ऐसी सिचुएशन इस लकीर ने बना ली है।
बहुत ज़्यादा परेशान करती है ये लकीर। आपने पहला सवाल किया है, कार्य क्षेत्र में उन्नति नहीं है। कार्य क्षेत्र को कौन देखता है? सूर्य भी देखता है, लेकिन सूर्य ठीक है अपनी जगह पे। लकीर ऐसे है, ये समस्याएँ दे रही, लेकिन सूर्य ठीक है। आपकी जो करियर और धन की लकीर हम देखते हैं, यहाँ से निकलकर जो जाती हुई दिखाई दे रही है, ये एकाएक हृदय की रेखा में समाहित हो रही है, आगे नहीं बढ़ रही है। इसका मतलब है आपके जीवन में वर्तमान समय में करियर और धन के मामले में अस्थायित्व नहीं है। आपके कार्यों में लगातार उतार चढ़ाव आ रहे हैं, आपके कार्य विलंब हो रहे हैं, आपके कार्यों में प्रगति नहीं हो रही है, कार्य क्षेत्र में उन्नति नहीं है। इसका ये कारण है, ठीक है ना। और ऐसा व्यक्ति भावनाओं में आके ऐसा काम भी कर लेता है कि अपनी स्वयं की पैर पे कुल्हाड़ी मार लेता है। वहीं स्वयं की जो डेवलपमेंट है, जो प्रोग्रेस है, उसको बाधित कर लेता है और फिर उसको पाना कठिन हो जाता है। तो भावनाओं में आके बड़ा निर्णय नहीं लेना है, इस बात का ध्यान रखना है। दूसरा, आपने सवाल किया है, धन की काफी कमी रहती है। जब धन रेखा पूरी है ही नहीं तो धन की कमी रहेगी। लक्ष्मी रेखा जब तक पूरा नहीं रहती है तब तक धन और करियर के क्षेत्र में कभी भी उन्नति नहीं होती है, अस्थायित्व नहीं मिलता है। तो क्या करना चाहिए आपको स्टेबिलिटी पाने के लिए? मैं आपको एक लक्ष्मी का उपाय दे रहा हूँ रात्रि के समय का। उसको विधिवत तरीके से करेंगे तो निश्चित रूप से देखिएगा, अब एकदम चमत्कार तो नहीं होगा, लेकिन तीन से चार महीने अगर आप करते हैं तो छः से आठ महीने के बाद हल्का परिणाम दिखने बैठ जाएगा। अठारह महीने के बाद उससे थोड़ा आगे का परिणाम दिखेगा और पूरा परिणाम जो दिखेगा वो जीवन काल के जो है इकतालीसवें वर्ष से दिखने बैठ जाएगा, क्योंकि ढाई साल कम से कम ये जो है अपनी स्थिति में आने को लेगी। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। तीसरा, आपने जो है एक सवाल किया है कि पारिवारिक किस्से हद से ज़्यादा रहते हैं। अब उसका कारण ये सूर्य और ये रेखा नहीं है, उसका कारण है जो आपकी हृदय की लकीर है ना, उस पे यहाँ से एक लकीर आ रही है, पूरी तरह से समाहित हो रही है और बृहस्पति का पर्वत पूरी तरह से जो है शनि की तरफ देख रहा है। तो ये इन चीज़ों को बताता है। इनको ठीक करने के लिए मैं एक शानदार उपाय आपको दूँगा, जरूर करिएगा, निश्चित ही लाभ होगा। अब आपने जो है एक चीज बताई है, मेहनत और ईमानदारी से कार्य करने पर भी उसका उचित फल नहीं मिलता है। अब ये है आपका सूर्य। सूर्य यहाँ पे दबा हुआ है, यहाँ से जो रेखा आ रही है ये इसके महत्व को खत्म कर रही है और आपकी करियर और धन की रेखा जो है पुष्ट सुंदर स्थिति में नहीं है, पूरी नहीं आ रही है, इसके परिणाम भी ठीक नहीं मिल रहे हैं। और ये स्पष्ट तरीके से बता रहा है कि जो प्रयास आपके द्वारा किए जा रहे हैं उनका जो पूरा श्रेय है, जो पूरा क्रेडिट है, वो आपको नहीं मिल पा रहा है। जो आपके अंदर क्वालिटी है, जो आपके अंदर योग्यता है, उस तरह से चीजें निखर कर नहीं आ पा रही हैं, उभर करके नहीं आ पा रही है। एक सहजता से, एक सरलता से आपको रास्ता नहीं मिल पाता है, उस प्रकार का यश नहीं मिल पा रहा है जो यश आप चाह रहे हैं। आर्थिक स्थिति भी उस प्रकार की नहीं है जिस प्रकार की होनी चाहिए। और दूसरी बात देखिएगा, जब सूर्य इस प्रकार का होता है जैसे आपका है, ये स्थिति लिए हुए और इस प्रकार की स्थिति, तो व्यक्ति अगर ऐसे में व्यापार की तरफ जाता है तो व्यापार में न तो वो विस्तार मिल पाता है, न वो नाम यश हो पाता है, न उस प्रकार का फैलाव मिलता है, न उस प्रकार का ब्रांड बनकर उभरता है, जिसके लिए वो सारा कुछ दांव पे लगा के व्यापार में गया था। अगर ऐसी स्थिति हो तो व्यक्ति अगर नौकरी कर रहा हो तो उसको वो ग्रोथ नहीं मिल पाती है जिसके लिए उसने अपने आप को खपा लिया हो। ऐसे लोगों को एक सहजता से, एक सरलता से रास्ता नहीं मिल पाता है। क्या करना चाहिए? देखिएगा, सरल सी बात है। मैं आपको सूर्य उपासना दे रहा हूं और दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूं। दो चीजें इसके लिए, ये बहुत जरूरी है आपके लिए। आपको दोनों चीजें विधिवत तरीके से करनी है। अगर आप इन दोनों चीजों को विधिवत तरीके से करते हैं तो यकीन मानिएगा जो आपके शारीरिक चक्र हैं वो एकाएक एक्टिव हो जाएंगे और सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में आने बैठ जाएंगे और उसका प्रभाव आपके जीवन के तमाम आयामों पे पड़ेगा। जहां आपकी शारीरिक सेहत एकदम बढ़िया हो जाएगी, वहीं आपका मन एकदम प्रसन्न अवस्था में आ जाएगा, आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट हो जाएगा और आपका जो जीवन फंसा हुआ है, उलझन में है, दुविधा में है, रेंग रांग के वहीं आ रहा है, वो सहजता से चलने बैठ जाएगा। और फिर चाहे आपके जीवन में शारीरिक स्वास्थ्य हो, जीवन की जो वास्तविक खुशहाली होती है वो हो, चाहे आपके जीवन का उत्साह हो, ऊर्जा हो, ये चीज़ें आपके अंदर एक्टिव हो जाएँगी। इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी, ये चीज़ें हमेशा आपके साथ रहेंगी। तो इन चीज़ों को जरूर करें, निश्चित ही अच्छा लाभ होगा। अब एक अच्छी चीज आपकी हथेली में उभर रही है, देखिएगा, ये आपका शुक्र का पर्वत है और शुक्र के पर्वत पे ये है अंगूठा। ये हमारे जीवन में बहुत ज़्यादा मायने रखता है, ठीक है ना। यहाँ पे देखेंगे तो इस प्रकार की लकीरें दिखाई दे रही है और ये एक से ज़्यादा जो है क्या बना रहा है, एक से ज़्यादा पूर्वे बना रहा है। अब इसके एक से ज़्यादा पूर्वे बनाने का मतलब है कि आपको ठीक बयालीसवें वर्ष में, 42 ईयर में अचानक जीवन में तरक्की मिलने वाली है, बहुत बड़ी तरक्की। ये अचानक जीवन में तरक्की को दिखा रहा है। धन में अचानक बहुत अच्छी वृद्धि हो जाएगी, डबल ट्रिपल। आपकी प्रतिष्ठा एकाएक बढ़ जाएगी, आपका मान सम्मान एकाएक बढ़ जाएगा। ये सभी चीजों में बहुत बड़ी बढ़ोतरी को दिखा रहा है और स्पष्ट कह रहा है आप निर्धन नहीं रहेंगे, आप गरीब नहीं रहेंगे। लेकिन जब इतनी बड़ी तरक्की आपके अंदर आ जाएगी, तरक्की करने बैठ जाएँगे, तो आपके अंदर अभिमान का पुट भी धीरे-धीरे आ जाएगा, ईगो प्रॉब्लम आ जाएगी। इससे आपको संभल कर रहना है, क्योंकि पता ज्यादा नहीं चलेगा। क्यों नहीं चलेगा? आप धार्मिक भी खूब हो जाएँगे, धर्म और कर्म के कार्यों में बहुत ज्यादा बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे, दान और पुण्य से संबंधित चीजों में आगे बढ़ जाएँगे। और देखिएगा, धन के लिए ये योग बहुत अच्छा है। कहीं ना कहीं व्यापार भी करेंगे आप, व्यापारिक चीजों को दिखा रहा है और व्यवसाय में विशेष सफलता की प्राप्ति भी करेंगे, ये स्पष्ट तरीके से ये बता रहा है। लेकिन एक कमी को भी दे रहा है, इस कमी को दूर रखना है आपने, ध्यान से देखेगा, इसी में कमी है। आपका जो प्रथम फैलेंज है, ये सेकंड फैलेंज इससे बहुत ज़्यादा बड़ा है। इतना बड़ा होना ठीक नहीं माना जाता है, थोड़ा बड़ा होना चाहिए सेकंड फैलेंज को, ये ठीक रहता है। लेकिन एकदम ज़्यादा बड़ा होना ये बताता है कि आप अपना नुकसान अपनी जल्दबाजी में करेंगे।
और दूसरी बात है, निर्णयों के कारण आपका नुकसान होगा। बड़ा सोच समझकर आपको निर्णय लेना है। और यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि बयालीसवें वर्ष की आयु में आपका भाग्योदय होगा। ठीक बयालीसवें वर्ष की आयु में आपका भाग्योदय दिखाई दे रहा है। और फिर छप्पन वर्ष की आयु के बाद का जो समय है वो भी आपके जीवन के लिए बड़ा शानदार रहेगा। हाँ, आपका जो ये दौर चल रहा है और शुरुआती जो दौर था उसमें थोड़ा पीड़ा थी, घर परिवार का सुख भी आपको थोड़ा कम मिल रहा है, जिस तरह से मिलना चाहिए वो नहीं दिखाई दे रहा है। लेकिन ठीक बयालीसवें वर्ष से भाग्योदय की स्थिति जबरदस्त रूप में है और जबरदस्त फायदा भी आपको होगा, ये यहाँ पे स्पष्ट बता रहा है। अब चलते हैं आपकी हथेली का अन्य विश्लेषण कर लेते हैं। देखिएगा, ये उंगली सीधी खड़ी है, लीडरशिप की क्वालिटी मन के अंदर है, ये दिखाई दे रहा है। ये भी सीधी खड़ी है, मेहनती है, कर्म में विश्वास रखने वाला व्यक्तित्व है, कर्मशील पुरुष है। ये उंगली भी सीधी खड़ी है निश्चित रूप से, और इससे यहाँ पे बड़ी दिखाई दे रही है, इससे छोटी दिखाई दे रही है। निश्चित ही अपने जीवन काल में सफल होंगे, यश की प्राप्ति करेंगे और कहीं ना कहीं समाज में मान प्रतिष्ठा आपको अच्छी मिलेगी आने वाले समय में। यहाँ पे बहुत बड़ा गैप है। ये बात भी सत्य है कि जब जब शनि आपकी कुंडली में साढ़े साती में होंगे, ढैया में होंगे या बकरी अवस्था में होंगे, तो उसका जो प्रभाव है वो आपके जीवन पर गहरा और लंबा पड़ेगा। कितना पड़ेगा ये आपके कर्मों के ऊपर डिपेंड रहेगा। लेकिन जीवन में जो रिस्क लेने की क्षमता है, जो जोखिम उठाने की क्षमता है, वो जबरदस्त रूप में उभरेगी और बयालीसवें वर्ष से ज़्यादा उभरती हुई दिखाई दे रही है। और उसमें कभी-कभी अगर नुकसान हो भी जाए तो गिरकर उठने की क्षमता भी आपकी बढ़ रही है और हिम्मती स्वभाव ज़्यादा रहने वाला है, ये दिखाई दे रहा है। ये भी सीधी खड़ी है लेकिन इसके पहले पूर्व तक नहीं पहुंच पा रही है। तो थोड़ा मनी मैनेजमेंट में, कागजों के रखरखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग में कमी दिख रही है और थोड़ा कम्युनिकेशन स्किल्स में भी ज़्यादा अच्छी नहीं चीज़ें नहीं दिखाई दे रही है। क्या करना है, यहाँ तक आपने नाखून बढ़ाना है, बहुत अच्छा आपके अंदर चीज़ें उभरेंगी। दूसरी बात अगर हम देखते हैं, हृदय रेखा इस तरह से आती हुई और इन दोनों के बीच में देख रही है और इस पे देवगुरु बृहस्पति का शनि का प्रभाव पड़ रहा है, दोनों का बलाबल आ रहा है, जो आपकी महत्वाकांक्षाओं को बढ़ा रहा है और बता रहा है आप अपने जीवन काल में बहुत बड़े महत्वाकांक्षी रहेंगे। आपकी सोच सकारात्मक रहेगी और निरंतर बहुत आगे बढ़ने की रहेगी।
गुरु का सीधा सीधा प्रभाव होने के कारण आपकी इच्छा अभी से बहुत ज़्यादा बलवती हो गई है, माने बहुत आगे बढ़ने की हो रही है, एक टॉप लेवल तक पहुँचने की हो रही है। और वहीं शनि का भी प्रभाव पड़ रहा है, ये पीछे नहीं है। तो इसके चलते अब आपको न लगने बैठ गया कि आगे बढ़ने के लिए कितनी भी मेहनत करनी पड़े आप करेंगे, कोई जुगाड़ लगाना पड़ेगा वो भी लगाएँगे, एन केन प्रकारेण जो भी हो जाए आप करने को तैयार हैं और करेंगे भी। लेकिन ये रेखा यहाँ से आके इस पे मिल रही है, ऐसे में दाम्पत्य जीवन का जो पूरा सुख है उसके भोग करने में परिस्थितियाँ सामने आ जाती हैं, दिक्कतें सामने आ जाती हैं। व्यक्ति दाम्पत्य जीवन का पूरा सुख का भोग नहीं कर पाता है, समस्याएँ उसके साथ बनी रहती हैं। यहाँ पे अगर हम देखें मस्तिष्क रेखा अच्छी है, लेकिन देखेगा ये स्पष्ट कह रहा है कि दूसरों की बातों में ज़्यादा आ सकते हैं, दूसरों के दिमाग से लिया गया निर्णय जो है ज़्यादा भा सकता है, खुद की जो स्वतंत्र विचारधारा है वो डेवलप कम हो रही है। तो क्या करना है आपने, एक दिव्य योग ध्यान क्रिया दे रहा हूं, उसको प्रॉपर तरीके से करेंगे तो निश्चित ही लाभ होगा और दूसरों के निर्णय, दूसरों की बातों में आके ज़्यादा अपने जीवन में वो नहीं करेंगे। अब यहाँ पे देखिए जीवन की रेखा इस प्रकार से जा रही है। देखिएगा ऐसे व्यक्तियों का जो तरक्की का मामला होता है, अपने जन्म स्थान से दूर ऐसे लोग बड़ी तरक्की करते हैं, जन्म स्थान में रहकर बहुत ज़्यादा तरक्की नहीं कर पाते हैं। एक रेखा इधर है, एक रेखा इधर है, एक रेखा इधर है, कहीं ना कहीं जो है यहाँ पे एक चिन्ह बन रहा है जो स्पष्ट तौर पे बता रहा है धर्म और अध्यात्म में भी आपकी अच्छी रुचि रहेगी, अंत में मोक्ष की प्राप्ति भी अच्छी दिखाई दे रही है। और देखिएगा जीवन में छप्पन के बाद भी संपत्ति का बहुत बड़ा योग बनता हुआ दिख रहा है। यहाँ पे देखेंगे ये शुक्र का पर्वत है, सुंदर स्थिति में है। अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवार कर रखना, ये चीज़ें ज़्यादा रहेंगी। नई चीज़ों के प्रति रुझान बना रहेगा, चाहे नया फैशन है, चाहे नई प्रकार की चीज़ें हैं, चाहे नई प्रकार के कपड़े हैं, और भौतिक सुख सुविधाओं की और ज़्यादा आप आकर्षण भी रहेंगे। लेकिन इस टाइम जो है ये ज़्यादा अच्छी स्थिति में नहीं है, इसमें जाल भी है और हल्का नुकीला हो रहा है।
तो ये थोड़ा मानसिक परेशानियों को दे रहा है। कहीं ना कहीं किसी चीज़ को लेके उलझन में है, चिंता भी कर रहे हैं, सोच भी ज़्यादा रहे हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, परिश्रम कर रहे हैं, फिर भी अभाव की स्थिति है। लाख प्रयास कर रहे हैं, सारे साधन हैं भी, फिर भी वो सुख प्राप्त नहीं हो पा रहा है जिसको सुख कहते हैं। चाहे वो शारीरिक सुख हो, चाहे वो मानसिक सुख हो, चाहे वो दाम्पत्य जीवन का सुख हो, चाहे वो परिवार का सुख हो, चाहे कुटुंब का सुख हो, चाहे वो प्रोफेशनल सुख हो, वो सुख उस प्रकार से प्राप्त नहीं हो पा रहा है। तो दिव्य योग ध्यान क्रिया ज़रूर करें, निश्चित लाभ होगा। निम्न मंगल और उच्च मंगल आपका बहुत अच्छा है, पराक्रम बहुत अच्छा है और एनर्जेटिक स्वभाव बना हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है, इसका लाभ भी मिलेगा। अब यहाँ पे देखेंगे तो कुछ लकीरें भी हैं जो निश्चित ही यहाँ पे इस प्रकार की घर बना रही है और ये स्पष्ट तरीके से बता रहा है, एक रेखा इधर भी जा रही है, इसका भी लाभ होगा कि आपको बयालीसवें से लेके पैंतालीसवें के मध्य तक प्रॉपर्टी के मल्टीपल लाभ प्राप्त होंगे, स्पष्ट तरीके से बता रहा है। ये तो ठीक है और इसमें जो रेखाएँ हैं वो भी अपने आप जो है बहुत अच्छी दिखाई दे रही हैं, इसका फायदा भी आपको अनंत रूप में होगा। शनि की स्थिति देखिए, शनि की स्थिति ठीक है, लेकिन सुबह उठने में थोड़ा आलस्य ज़्यादा रह सकता है और कभी-कभी बेवजह की चिंताएँ रह सकती हैं। सूर्य को हमने देख लिया है, यहाँ पे ये भाग उठ गया है, छोटा काम भी करेंगे तो नेम फेम पाने की जो इच्छा है वो ज़्यादा रहेगी। यहाँ पे देखें धीरे धीरे ये रेखाएँ आगे बढ़ रही हैं इस रेखा को टच करने के लिए, तो दाम्पत्य जीवन का विशेष ख्याल रखेगा, ये मैं कह रहा हूँ। अब ये देखें, ये बढ़िया है। वैसे तो हर प्रकार की परिस्थितियों को भली भांति समझने वाला व्यक्तित्व है और जीवन में योजना बनाकर चलेंगे तो बड़ा लाभ होगा। मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में भी कहीं ना कहीं माहिरता हासिल होगी। सामने वाले को किस प्रकार से प्रभावित करना है अच्छी तरह से जानते हैं और इसका लाभ आगे आने वाले समय में प्राप्त करेंगे। चंद्रमा की स्थिति देखें तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा वीक हो गया है, यहाँ पे उठ गया है, तो अभी थोड़ा मन गड़बड़ रहता है, इसकी वजह से मानसिक परेशानी से ग्रसित रहते हैं। कभी-कभी भावुक बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, आपके अंदर भावुकता आ जाती है और थोड़ा इमोशनली भी परेशान हो जाते हैं। कभी-कभी आपका मन व्याकुल हो जाता है, भटक जाता है, उचाट हो जाता है, कार्यों में मन नहीं लगता है। और देखिएगा इसी तरह रहा तो मन से सीधा जुड़ा हुआ है डाइजेस्टिव सिस्टम। अगर मन सही नहीं होगा तो धीरे-धीरे पेट की तकलीफें आएँगी। तो जल का सेवन ज़्यादा करें, प्राणायाम, मेडिटेशन, मैं जो दिव्य योग ध्यान क्रिया दे रहा हूँ उसको प्रॉपर तरीके से करेंगे।
थोड़ा नहीं तो नींद आने में भी दिक्कतों का सामना हो सकता है, ये आपकी हथेली कह रही है। कुल मिला के बात करें तो अभी समस्याओं का एक जिसको पिटारा कहते हैं, वो आपकी हथेली में दिखाई दे रहा है। लेकिन बयालीसवें वर्ष से सुख का पिटारा भी आपके जीवन में कदम रख रहा है। बहरहाल इस वीडियो में इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः हाजिर होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।